नमस्कार, Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस नई पहल के जरिए हम रोज की खबरों में से कुछ सवाल बनाएंगे और उन्हें यहाँ डिस्कस करेंगे। ये वैसे सवाल होंगे जो UPSC में कई बार सीधे पूछ लिए जाते हैं या फिर कथन के रूप में पूछे जाते हैं। इसके अलावा state PCS, IAS, SSC, bank PO, railway, UGC NET, CDS, CAPF और एनडीए जैसी परीक्षाओं में ये सीधे-सीधे सवाल पूछ लिए जाते हैं। आज के सेशन की शुरुआत करते हैं कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ। कल हमने आपसे पूछा था, एशियाई व्यक्तिगत स्क्वैश चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? A Joshna Chinappa, B Saurav Ghosal, C दोनों या डी इनमें से कोई नहीं। एशियाई व्यक्तिगत स्क्वैश चैंपियनशिप का खिताब सौरव घोषाल और जोशना चिनप्पा ने जीता है। ये सौरव घोषाल और जोशना चिनप्पा की तस्वीरें हैं। एशियाई व्यक्तिगत स्क्वैश चैंपियनशिप का आयोजन कुआलालंपुर में हुआ था। यह पहली बार है जब भारत ने दोनों खिताब जीते हैं। सौरव घोषाल ने हांगकांग के लियो औचुन मिंग को हराया है। वहीं जोशना चिनप्पा ने महिलाओं की फाइनल स्पर्धा में हांगकांग की शीर्ष वरीयता प्राप्त एनी एयू को हराकर यह खिताब जीता है। तो कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन सी दोनों। आज के सेशन का पहला सवाल है, इसरो का आदित्य एल वन संबंधित है ए चंद्रयान टू से, बी मंगल के अध्ययन से, सी सूर्य के अध्ययन से या डी रिमोट सेंसिंग से। इसरो का आदित्य एल वन सूर्य के अध्ययन से संबंधित है। सौर मिशन आदित्य एल वन को अंतरिक्ष में एक वेंटेज पॉइंट पर भेजा जाएगा। इस वेंटेज पॉइंट को एल वन लैग्रेंज बिंदु के रूप में जाना जाता है। आदित्य एल वन इस पॉइंट से सूर्य का चित्रण और अध्ययन करेगा। ये एल वन बिंदु डेढ़ मिलियन किलोमीटर दूर स्थित है। यहाँ गुरुत्वाकर्षण बलों के नाजुक संतुलन के कारण उपग्रह को अपनी कक्षा को बनाए रखने के लिए बहुत कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कुछ अन्य अंतरिक्ष एजेंसियों ने भी इस स्थान पर अपने उपग्रहों को पहले से ही सफलतापूर्वक स्थापित किया हुआ है, जैसे नासा और ईएसए का संयुक्त satellite the solar and heliospheric observatory यानी सोहो। तो प्रश्न एक का सही जवाब होगा ऑप्शन सी सूर्य के अध्ययन से, यानी आदित्य एल वन सूर्य के अध्ययन से संबंधित है। प्रश्न दो, बीते दिनों जारी एटीपी पुरुष रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन है? ए नोवाक जोकोविक, B Rafael Nadal, C Roger Federer या डी अलेक्जेंडर ज़वेरेव। हाल ही में जारी एटीपी पुरुष रैंकिंग में नोवाक जोकोविच पहला स्थान पाने में सफल रहे हैं, जबकि राफेल नडाल दूसरे स्थान पर हैं। इस रैंकिंग में रोजर फेडरर को तीसरा स्थान मिला है। इसके अलावा डब्ल्यूटीए महिला रैंकिंग में जापान की नाओमी ओसाका शीर्ष स्थान पर हैं। तो प्रश्न दो का सही जवाब होगा ऑप्शन ए, नोवाक जोकोविच। प्रश्न तीन, हाल ही में किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने सफलतापूर्वक थ्री डी बायोप्रिंटेड मानव त्वचा का मॉडल बनाया है? A IIT Mumbai, B IIT Indore, C IIT Roorkee या डी आईआईटी दिल्ली। हाल ही में आईआईटी दिल्ली के शोधकर्ताओं ने थ्री डी बायोप्रिंटेड मानव त्वचा के मॉडल को सफलतापूर्वक बनाया है। इस बायोप्रिंटेड त्वचा में कुछ प्रासंगिक संरचनात्मक, यांत्रिक और जैव रासायनिक विशेषताएं हैं जो मूल मानव त्वचा के ही जैसी हैं। टीम द्वारा लैब में बनाई गई बायोप्रिंटेड त्वचा पहले से ही प्रयोगों के लिए आईटीसी लिमिटेड द्वारा उपयोग में लाई जा रही है। आपको बता दें कि मानव त्वचा में तीन लेयर्स पाई जाती हैं। एपिडर्मिस, ये सबसे बाहरी परत है। डर्मिस, इसमें स्वेट ग्लैंड्स पाई जाती हैं। और सबक्यूटेनियस टिश्यू यानी हाइपोडर्मिस, ये फैट और कनेक्टिव टिश्यू की बनी होती है। तो प्रश्न तीन का सही जवाब होगा ऑप्शन डी आईआईटी दिल्ली। प्रश्न चार, चर्चा में रहा वेला क्या है? ए एक रडार, बी एक पनडुब्बी, सी आम की एक प्रजाति या डी महिला सशक्तिकरण ऐप। अभी हाल ही में स्कॉर्पियन श्रेणी की वेला पनडुब्बी की लॉन्चिंग मुंबई में हुई। फ्रांस की सहायता से भारत में बनाए जा रहे छह युद्धक पनडुब्बियों में से ये चौथी है। इसका निर्माण मझगांव डॉकयार्ड में किया गया है। वेला के पहले कलवरी, खांदेरी और करंज पनडुब्बियों की लॉन्चिंग हो चुकी है। सबसे पहले 31 अगस्त 1973 को आईएनएस वेला की कमीशनिंग हुई थी। सैंतीस वर्षों तक सेवा देने के बाद इसकी सेवा समाप्त हो गई थी। अब इसके नए आधुनिक रूप को लॉन्च किया गया है। तो प्रश्न चार का सही जवाब होगा ऑप्शन बी, एक पनडुब्बी। प्रश्न पांच, अनमोल जैन और ईशा सिंह ने निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ी एक प्रतियोगिता में हाल ही में कांस्य पदक जीता है? ए बैडमिंटन, बी कुश्ती, सी निशानेबाजी या डी शतरंज।
अनमोल जैन और ईशा सिंह ने निशानेबाजी यानी शूटिंग से जुड़ी एक प्रतियोगिता में हाल ही में कांस्य पदक जीता है। इन्होंने यह पदक Grand Prix of Liberation International shooting प्रतियोगिता में जीता है। इन्होंने यह पदक मिक्स्ड एयर पिस्टल मुकाबले में जीता है। तो प्रश्न पांच का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, निशानेबाजी। प्रश्न छह, भारतीय नौसेना के निम्नलिखित में से किस जहाज की सेवा समाप्त की गई है? A I N S Vikram, B I N S Sujata, C I N S Tarangini या डी I N S Ranjit. भारतीय नौसेना के I N S Ranjit की सेवा 36 वर्षों बाद समाप्त कर दी गई है। 15 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी को यूएसएसआर के पूर्व के जहाज को 36 वर्षों के लिए राष्ट्र को प्रदान किया गया था। यह जहाज प्रमुख नौसैनिक अभियानों में प्रयोग किया जाता रहा है और इस जहाज ने पूर्वी और पश्चिमी दोनों समुद्री तटों पर सेवा देने का गौरव प्राप्त किया है। तो प्रश्न छह का सही जवाब होगा ऑप्शन डी आईएनएस रणजीत। प्रश्न सात, जाने माने खिलाड़ी सेमर नर्स का निधन हो गया है, उनका संबंध किस खेल से था? A cricket, B football, C gymnastic या डी इनमें से कोई नहीं। वेस्ट इंडीज के जाने माने क्रिकेट खिलाड़ी सेमर नर्स का निधन हो गया है। 1960 के दशक में इन्होंने वेस्ट इंडीज के लिए कई टेस्ट मैच खेले थे। उन्नीस सौ सड़सठ में इन्हें Wisden cricketer of the year का खिताब भी मिला था। तो प्रश्न सात का सही जवाब होगा ऑप्शन ए, क्रिकेट। प्रश्न आठ, जीरो पेंडेंसी कोर्ट प्रोजेक्ट का संबंध निम्नलिखित में से किस उच्च न्यायालय से है? ए पटना उच्च न्यायालय, बी कोलकाता उच्च न्यायालय, सी दिल्ली उच्च न्यायालय या डी नैनीताल उच्च न्यायालय। जीरो पेंडेंसी कोर्ट प्रोजेक्ट का संबंध दिल्ली उच्च न्यायालय से है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने समय पर न्याय दिलाने के मकसद से दिल्ली के अधीनस्थ न्यायालयों में जनवरी 2017 में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर इसकी शुरुआत की थी। हाल ही में इस प्रोजेक्ट पर जारी एक रिपोर्ट में यह जिक्र किया गया है कि एक साल के अंदर सभी लंबित मामलों के निष्पादन के लिए वर्तमान में 143 जजों की संख्या के अलावा 43 और जजों की जरूरत होगी। इस प्रोजेक्ट का मूल मकसद दर्ज मामलों के निपटारे में लगने वाले कुल समय का अध्ययन करना है, ताकि इनके उपयुक्त समय में निपटारे की संभावना निर्मित की जा सके। तो प्रश्न आठ का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, दिल्ली उच्च न्यायालय।
प्रश्न नौ, चर्चा में रहा फॉल आर्मी वर्म क्या है? ए, एक कंप्यूटर वायरस, बी, सेना की सहायता के लिए निर्मित एक उपकरण, सी, एक कीट, या डी, अंतरिक्ष में नासा द्वारा भेजा गया एक जीव। चर्चा में रहा फॉल आर्मी वर्म एक इंसेक्ट यानी कीट है। अभी हाल ही में मिजोरम सरकार ने फॉल आर्मी वर्म यानी एफ ए डब्ल्यू के प्रकोप के चलते नष्ट हुई फसल का एक आंकड़ा केंद्र सरकार को मुहैया कराया है। मिजोरम के कृषि मंत्री के मुताबिक स्पोडोप्टेरा फ्रूजीपर्डा के नाम से प्रचलित इस कीट के प्रभाव से कई गांवों की मक्के की फसल को भारी नुकसान पहुंचा है। आपको बता दें कि सबसे पहले इसकी पहचान 2016 में अफ्रीकी महाद्वीप में हुई थी। चीन, थाईलैंड, मलेशिया और श्रीलंका में इसके विस्तार के बाद पिछले साल भारत में भी पहली बार इसकी मौजूदगी मिली थी। मिजोरम के अलावा देश के बाकी राज्यों महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में भी इसका प्रभाव देखा गया है। तो प्रश्न नौ का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, एक कीट, यानी फॉल आर्मी वर्म एक कीट है। आज के सेशन का आखिरी सवाल है, विश्व अस्थमा दिवस 2019 की थीम क्या है? A, voice for asthma, B, stop for asthma, C, no for asthma या डी, अस्थमा फ्री वर्ल्ड। इस साल विश्व अस्थमा दिवस की थीम स्टॉप फॉर अस्थमा है। विश्व अस्थमा दिवस एक वार्षिक कार्यक्रम है जो ग्लोबल इनिशिएटिव फॉर अस्थमा द्वारा विश्व भर में अस्थमा के प्रति जागरूकता और नियंत्रण में सुधार के लिए प्रत्येक मई के पहले मंगलवार को आयोजित होता है। इस साल यह विश्व भर में 7 मई को आयोजित किया जा रहा है। अस्थमा फेफड़ों के वायु मार्ग में सूजन संबंधी एक लंबे समय तक रहने वाला रोग है। पहला विश्व अस्थमा दिवस उन्नीस सौ अट्ठानबे में स्पेन के बार्सिलोना में आयोजित पहली विश्व अस्थमा बैठक के संयोजन में 35 से अधिक देशों द्वारा मनाया गया था। तो प्रश्न 10 का सही जवाब होगा option B, stop for asthma. अब नोट करते हैं आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन। आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन है, हाल ही में वी के कृष्णा मेनन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? A Vipul Verma, B Prabhat Sahni, C G D Robert Govender या सी वजाहत एस खान। आप इस सवाल का सही जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। कल इस सवाल के सही जवाब और कुछ नए सवालों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। नमस्कार।